हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे अपने अपने घरों में, सेफ़ एंड सिक्योर होंगे। तो जनाब एक नया दिन, एक नया व्लॉग और आज के व्लॉग की शुरुआत हुई है घर के कामों से। घर में थोड़ा कुछ काम चल रहा था जो कि मैंने थोड़ी सी वीडियो बनाई और मैंने बोला आप लोगों को भी दिखाऊं। तो जनाब थोड़ा डेंटिंग पेंटिंग का काम था। आ, हम लोग ड्राइंग रूम की जो ऊपर की विंडो थी आ, मतलब ऊपर की नहीं आ, ये जो विंडो थी इसके ऊपर एक जगह बनी हुई थी जहाँ शीशे लगे हुए थे, तो हमने ये हटवा के पूरी बंद करवा दी है। और भी थोड़ा बहुत काम था जो कि हम करवा रहे थे, तो पूरा घर ऑलमोस्ट फैला हुआ था। तो अभी जो है थोड़ा बहुत काम डन हो गया है और थोड़ा बहुत रहता है, उसके बाद पेंट शेंट करवाएंगे। तो अभी देखें बंदा जो है ना प्लास्टर वगैरह कर रहा है और जो है ना सीमेंट लगा के और ईंटें लगा के उसने वो जगह बंद कर दी है और उसके बाद फिर इसको पूरा प्लास्टर कर देगा और इस स्पेस को जो है ना बिल्कुल ख़त्म कर देगा। उसके बाद जब पेंट होगा तो वो बिल्कुल एक तरीके से जो है ना वो हो जाएगा, मतलब वो स्क्वायर विंडो बन जाएगी। तो जनाब ये घर में कुछ काम था तो इस वजह से बस पूरा घर फैला हुआ था और पूरा ड्राइंग रूम उल्टा पड़ा था, सब चीज़ें फैली हुई थी। तो अभी थोड़ा थोड़ा करके काम निमट रहा है और थोड़ा थोड़ा करके जो है ना चीज़ें सिमट भी रही हैं। और आज का जो व्लॉग है वो बहुत ही ख़ास है। आज जो है मैंने एक गुड न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो जनाब आज जो है ख़ास बात ये है कि हम लोग जा रहे हैं हज ट्रेनिंग पे और बहुत ही जो है ख़ुशी का दिन है आज मेरे लिए। आ, मतलब जब से हज की कंफर्मेशन हुई थी और उसके बाद भी थोड़ा सा डाउट रहता था दिल में कि भाई जो है ना बिल्कुल पक्का कंफर्मेशन हो जाए। तो जब हज ट्रे, ट्रेनिंग की कॉल आई, अब तो फ़्लाइटें जाना शुरू हो गई हैं जब तक मैं ये वीडियो अपलोड करूँगी, लेकिन कुछ दिन पहले ही हज ट्रेनिंग हुई थी और कंफर्मेशन कॉल आई थी जब, तो इतनी ज़्यादा खुशी हो रही थी कि वो मैं लफ्ज़ों में बयान ही नहीं कर सकती कि कितनी ज़्यादा मतलब एक अलग ही तरीके का जो है ना वो था कि जो है ना मतलब जब हम हज ट्रेनिंग पे बैठे हुए थे और जब हम आ, सारी बातें सुन रहे थे ट्रेनिंग की, बहुत जो है ना ख़वातीन थी, बहुत सारे आदमी थे।
लेकिन अगर बैग बिल्कुल खाली है, कुछ भी नहीं लिखा हुआ, तो उनको क्या पता कि ये किसका सामान है।
आ, ये हुआ था अस्करी जो पार्क बना हुआ है उसमें जो अस्करी बैंक्वेट्स बने हुए हैं, ठीक है, वहाँ पर जो है ना हज ट्रेनिंग हुई थी। उसके अलावा जो है हम लोगों ने आलमगीर की भी हज ट्रेनिंग जो है ना सेशंस लिए थे जाकर। तो जनाब जिस जिस तरह वो बोल रहे थे और जो जो बातें बता रहे थे, मतलब बयान ही नहीं कर सकते वो सारी चीज़ें लफ्ज़ों में, बल्कि कोई भी नहीं, मतलब मैं क्या कोई भी नहीं वो फीलिंग्स बयान कर सकता कि उस वक्त इंसान क्या महसूस कर रहा होता है और जो है मतलब क्या उस वक्त एहसासात होते हैं। मतलब रो रहे थे हम लोग सब बैठे हुए, मतलब आंसू निकल रहे थे और हम लोग बस सुन रहे थे बातें। और जिस तरह आ, ये जो मौलवी साहब थे और ये जो सारी बातें बता रहे थे, तो मतलब वो सुन के ही वहाँ पर एक मतलब हॉल में एक अजीब सा माहौल था, मतलब वो बहुत ही जो है ना डिफरेंट किस्म की फ़ीलिंग थी।
जो माहौल वहाँ पे तारी हुआ हुआ था, ख़वातीन में भी और यकीनन मर्दों में भी होगा। तो मैं और मेरे हस्बैंड गए थे ट्रेनिंग पे, मैं और मेरे हस्बैंड ही जा रहे हैं वैसे तो। तो वो ट्रेनिंग हम लोगों ने ली और आगे में, आगे भी मैं आप लोगों के साथ वीडियोस शेयर करूँगी उसकी। वापसी में जो है पूरा दिन ही लग गया था हम लोग का वहाँ पर और वापसी में जो है ना मगरिब हो गई थी ऑलमोस्ट, तो मगरिब की नमाज़ पढ़ने के लिए हम लोग रुके थे और उसके बाद जो है वैक्सीनेशन के लिए हम लोग आए थे लकी वन मॉल। तो जनाब यहाँ से हमें बूस्टर शॉट लगवाना था, वो हमने अपना लगवाया और उसके बाद और भी वैक्सीन्स होनी थी लेकिन वो हाजी कैंप से होनी थी। रास्ते में जो है मगरिब की नमाज़ अदा की है और देखते ही देखते बस रात हो गई थी, सुबह से निकले हुए थे और पूरी ट्रेनिंग अटेंड की थी और बस इंतज़ार कर रहे हैं कि जो है ना बस वो वक्त आए और जल्दी से हम वहाँ पे पहुँचें और बस अल्लाह मियाँ हम सब के गुनाहों को माफ़ करे। आसिफ बुक स्टोर आए थे, वहाँ से ये क्लिपिंग मैंने लास्ट वीडियो में भी डाली थी। तो उस वक्त हमने बैग्स ख़रीदे थे और यहाँ पे बैग्स मिल रहे थे, काफ़ी सारे बैग्स थे तो हम लोग देख रहे थे और ये मैंने यहाँ पे रीशेयर की है कि जो है ना मतलब उस वक्त ही हम लोगों ने बैग लिया था लेकिन वो एक्सचेंज करवाया था फिर हमने जाकर, और क्योंकि वो ना मुझे क्वालिटी इतनी ज़्यादा समझ नहीं आ रही थी और सामान आपको रखना होता है, चप्पलें होती हैं और भी दूसरी चीज़ें होती हैं, पानी की बॉटल होती है या अगर आ, हमने जो है ना आ, कोई और चीज़ रखनी है, मतलब ये वाला हमने बैग लिया था तो ये ब्राउन कलर का, तो ये मुझे समझ नहीं आ रहा था इतना ज़्यादा, ऐसा लग रहा था कि अगर इसमें ज़्यादा कुछ डालेंगे हम, मतलब ज़्यादा तो इतना नहीं भर सकते हैं और उसको लेके चलना कैरी करना भी मुश्किल होगा, लेकिन थोड़ा बहुत भी मुझे ऐसा लग रहा था कि इसमें थोड़ा बहुत भी ऊपर नीचे हुआ ना मामला तो ये जो है ना फट जाएगा या इसकी सिलाई खुल जाएगी, तो ये मुझे इतना ज़्यादा जो है ना परफेक्ट क्वालिटी का नहीं लग रहा था। तो ये हमने लास्ट टाइम ब्राउन बैग ख़रीदा था इनसे, लेकिन फिर आके हम लोगों ने एक्सचेंज करवाया और इसकी जगह हम लोगों ने एक ब्लू कलर का बैग इनसे लिया, वो थोड़ा बेहतर क्वालिटी का मुझे लग रहा था, स्लाइडली थोड़ा सा महंगा था, मतलब और ऊपर से पैसे मिलाने पड़े और ऑलमोस्ट वो आई थिंक मेरे ख़्याल में आया था टू थाउज़ेंड का या ट्वेंटी टू हंड्रेड का, ठीक है। तो वो हम लोगों ने परचेज़ किया था और उसके बाद जो है ना देखते ही देखते देखें रात हो गई थी और पूरा दिन हमारा लग गया था। और उसके बाद जो है हम लोगों ने गर्मी बहुत थी तो वापसी में रुक के हम लोगों ने लस्सी पी और लस्सी पी के एकदम जो ठंडक उतरी है ना आ, मतलब वो बिल्कुल आ, मतलब वो उसी वक्त की जो है ना बहुत ही कोई मज़ेदार किस्म की फ़ीलिंग थी कि वो ठंडा ठंडा जब पिया है तो एकदम से जो है ना अंदर तक ठंडक फ़ील हुई है।
तो खैर लस्सी पीने के बाद जो है हम लोगों ने ये देखें लस्सी के ग्लास आ गए और ये बड़े जो है ना मज़े के ग्लास लग रहे थे मुझे और इसको देख के ही बड़ा मज़ा आ रहा था। तो खैर इतना बड़ा सा ग्लास था, वो एक ही ग्लास जो है ना पिया नहीं गया पूरा और मैं हस्बैंड को मैंने दिया अपना आधा ग्लास के भाई ये भी पिया अपना। तो खैर फिर वापसी में हम लोग जावेद नहारी से नहारी लेते हुए आए थे क्योंकि बच्चे वगैरह भी घर में थे और अब्बू वगैरह भी थे सब। तो जो है हम लोगों ने बोला कि ये लोग जो है ना खाने पे वेट कर रहे होंगे और खाना मैंने कुछ बनाया नहीं था ऐसा क्योंकि सुबह से हम लोग गए हुए थे। तो बस नहारी लेकर आए हम लोग और फिर सबने साथ मिल के बैठ के खाना खाया है और मज़े की थी काफ़ी नहारी। वैसे मुझे बाहर की नहारी इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है तो मैंने बहुत थोड़ी सी ली थी। मुझे घर की बनी हुई नहारी ज़्यादा अच्छी लगती है तो बाहर की जो है ना मैं इतनी ज़्यादा नहीं खाती हूँ। तो जनाब ये थी आज की वीडियो। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा एंड शेयर करिएगा।